Hey guys, welcome to Success Galore. So इस वीडियो में हम क्या करेंगे, हम आज के दिन के यानी कि 23 जनवरी के Current Affairs करेंगे, राइट गाइस। अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया then please subscribe the channel and hit the bell icon. And जो हमारी अक्टूबर मंथ की, अक्टूबर से अभी तक की जो Current Affairs की सीरीज चल रही है वो कल से कंटिन्यू हो जाएगी, राइट। चलिए आज के मोटिवेशन के साथ शुरुआत करते हैं इस वीडियो का। You always pass failure on the way to success. अगर आप सक्सेस के मार्ग पर चल रहे हैं तो आपको फेलियर को पास करना ही होगा, राइट। चाहे वो कोई भी हो, फेलियर किसी भी तरीके का हो सकता है, लेकिन आपको उसको पास करना ही होगा। इसका मतलब ये नहीं कि आप फेल होके बैठ जाएं, आपको लगातार आगे बढ़ते रहना है सक्सेस पाने के लिए, राइट। चलिए आज के पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। NDRF has been set up in, NDRF की स्थापना कब हुई थी? एनडीआरएफ की अगर फुल, फुल फॉर्म है तो एनडीआरएफ की फुल फॉर्म के बारे में मैं बता देता हूँ आपको। National disaster response force. National disaster response force की स्थापना कब हुई थी? 2004, 2005, 2006 या फिर 2007? So the correct answer is 2007, 2006। Okay, इसके जो चेयरमैन होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं, ठीक है। ये इसके बारे में ब्रीफ है, ठीक है। एक बार आप इससे गो थ्रू जरूर कीजिएगा, राइट। चलिए, 2005 में ये एक्ट बनाया गया था और 2006 में इसको लागू किया गया था, ठीक है। चलिए, the how the Howrah कालका mail train has been renamed as, जो हावड़ा कालका मेल है उसका नाम बदलकर निम्नलिखित में से क्या कर दिया गया है? Subhash express, S C Bose express, Netaji express या फिर Bose express. So the correct answer is Netaji express. जैसा कि हम जानते हैं आज सुभाष चंद्र बोस जी का जन्मदिन था, ठीक है, यानी कि 23 जनवरी को उनका जन्मदिन था, ठीक है। तो उनकी एक जन्म जो एनिवर्सरी मनाई जाती है वो आज ही मनाई जा रही है। इसके बारे में मैं आपको एक अलग वीडियो में डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं एंड जो हावड़ा कालका मेल है उसका नाम अब नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया है, ठीक है।
Which state has topped in the second edition of India Innovation Index? जो इंडिया इनोवेशन इंडेक्स था उसके दूसरे संस्करण में किस राज्य ने टॉप किया है? सो, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल भी नहीं है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी कर्नाटका। आज मैं आपको किसी के भी सीएम या गवर्नर नहीं बताऊंगा, ना ही कैपिटल। आप बस इतना कीजिए कि जो मैंने पिछली वीडियोस में बताया आप एक बार इसको रिमाइंड कीजिए। अगर रिमाइंड नहीं आ पाता तो आप मुझे बताइएगा, मैं अगली वीडियो से फिर से उसको कंटिन्यू करूंगा, ठीक है। लेकिन इन चारों स्टेट्स के मैं आपको सीएम, गवर्नर, राज्यपाल, सीएम, गवर्नर और कैपिटल मैं बता चुका हूँ। प्लीज़ एक बार रिमाइंड कीजिए एंड अपने आप को आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, राइट। ये महाराष्ट्र जो है वो सेकंड प्लेस पर है। इससे पहले तमिलनाडु सेकंड पर था, उसको ओवरटेक करके महाराष्ट्र अब सेकंड प्लेस पर आ गया है, ठीक है। अब इंडिया इनोवेशन इंडेक्स निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया गया है? RBI, finance ministry, home ministry या फिर NITI Aayog. So the correct answer is NITI Aayog, जिसके के चेयरमैन कौन है? नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। अगेन मैं आज आपको इनके मिनिस्टर नहीं बताऊंगा, एक बार आप खुद को बताने की कोशिश कीजिए, क्योंकि इनमें से मैंने हर किसी के आपको बताया है। ऑल्सो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए कि नीति आयोग के वाइस प्रेसिडेंट कौन है, जो कि मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है। इतना बता सकता हूं कि एक इकोनॉमिस्ट हैं, ये पुणे से बिलोंग करते हैं, बट प्लीज़ गाइस कोशिश कीजिए, अगर आप बताएंगे तो आपको रिमाइंड रहेगा, ठीक है। नीति आयोग ने रिलीज़ किया है सेकेंड एडिशन। अब अगर हम इंडिया इनोवेशन इंडेक्स की बात करें तो क्यों ना हम ये जान लें कि कौन-कौन से स्टेट्स हैं जिन्होंने टॉप किया है। कर्नाटका फर्स्ट पर है, 42.5 स्कोर है इनका। सेकंड पर महाराष्ट्र पर है, महाराष्ट्र है, थर्ड पर तमिलनाडु है, फोर्थ पर तेलंगाना है, फिफ्थ पर केरला है, सिक्स्थ पर हरियाणा है, सेवन्थ पर आंध्र प्रदेश है, एट्थ पर गुजरात है, नाइन्थ पर यूपी है एंड टेंथ पर पंजाब है। अगर हम यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो दिल्ली ने टॉप किया है, ठीक है। दिल्ली ने यूनियन टेरिटरीज की लिस्ट में टॉप किया है, ठीक है। चलिए, India's rank in global fire power index 2021, global fire power index 2021 में भारत की रैंक क्या है? थर्ड है, फोर्थ है, टेंथ है या फिर ट्वेंटीथ है, यानी कि तीसरी है, चौथी है, दसवीं है या फिर बीसवीं है। So the correct answer is fourth. तो इंडिया जो है रशिया, यूएसए सबसे पहले नंबर पर है, ठीक है, सेकंड नंबर पर रशिया है, थर्ड नंबर पर जो है वो चाइना है, उसके बाद फोर्थ नंबर पर हमारा इंडिया है, ठीक है, एंड फिफ्थ नंबर पर जापान है, ठीक है। ये टॉप फाइव है। अगर हम पाकिस्तान की भी बात करें तो पाकिस्तान ने इसमें टेंथ पोजीशन पाई है, ठीक है। चलिए, ठीक है, ये इसके बारे में ब्रीफ है, आप इससे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर भी दिया हुआ है, देखिए पाकिस्तान दसवीं रैंक पाई है और यूएसए ने फर्स्ट रैंक पाई है, उसके बाद Russia, China, India, Japan and South Korea. Guys इनके प्रेसिडेंट, कैपिटल एंड करेंसी मैंने आपको बताया है, केवल साउथ कोरिया का अभी तक नहीं बताया है। वो अगर वीडियो के लास्ट तक मुझे याद हुआ तो मैं आपको बताऊंगा, अगर मेरे को याद रहा अभी, ठीक है। साउथ कोरिया का प्रेसिडेंट, कैपिटल एंड करेंसी मैं कोशिश करूंगा इसके लास्ट में ये बताने की, याद दिला दीजिएगा एक बारी। चलिए आगे चलते हैं। बट गाइज प्लीज़ कोशिश कीजिएगा, मैं भी देखना चाहता हूँ कि जो मैं आपको बता रहा हूँ आपको याद रहता है या नहीं रहता, ठीक है। चलिए, लॉन्चर वन रॉकेट, जो लॉन्चर वन रॉकेट है वो निम्नलिखित में से किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसरो, स्पेसएक्स, ब्लू या फिर Virgin Orbit. So the correct answer is Virgin Orbit, ठीक है। रिचर्ड ब्रैनसन जो इसके मालिक हैं, उनकी कंपनी जो कि वर्जिन ऑर्बिट है, वर्जिन ऑर्बिट है, एक हाइपरलूप है, वर्जिन हाइपरलूप, ठीक है। अब आप मुझे ये बताएंगे कि वर्जिन हाइपरलूप जो है वो इंडिया में किस जगह हाइपरलूप प्रोजेक्ट को पर काम कर रहा है और वो कब तक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, ये वर्जिन ऑर्बिट का एक पिक है, ठीक है। Recently who has notified D S I Bs? NITI Aayog, RBI, World Bank या फाइनेंस मिनिस्ट्री। हाल ही में जिसने डीएसआईबी को अधिसूचित किया है वह निम्नलिखित में से कौन है? अगर मैं डीएसआईबी की बात करूं तो ये होता है domestic systematically S Y S T M I sorry systematically domestic systematically important banks, Domestic systematically important bank. अब अगर बैंक की बात हो रही है तो आप गाइस बता सकते हैं कि आरबीआई ने इसको सूचित किया है, ठीक है। अब ये बैंक कौन सी होती है, इनमें अभी कौन कौन से हैं, इसमें एसबीआई है, आईसीआईसीआई है एंड एचडीएफसी बैंक है, ठीक है। एक तरीके से ये बैंक जो होती हैं ये टू बिग टू फेल होती हैं। तो गाइज एस जो आरबीआई है वो इनको मॉनिटर करता है कि यहाँ पर कोई भी ऐसा एनपीए ना हो, ठीक है, जिससे कि ये बैंक डूब पाए। अगर ऐसा कुछ होगा तो आरबीआई पहले से ही इनको बताता है, इनको सूचना देता है और वो पूरा अपने सिस्टम में मॉनिटर करता है इन बैंक को। तो ये तीन बैंक है जिनको सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक घोषित किया है, ठीक है। Union cabinet Union Cabinet has recently approved an agreement between India and country for cooperation in field of solar energy. केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच एक समझौते को मंजूरी दी है? उज्बेकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान या फिर USA. So correct answer is Uzbekistan. Guys इन देशों के जो राष्ट्रपति हैं, जो कैपिटल है, जो करेंसी है, वो मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। आप प्लीज़ एक बारी अपने आप को याद कीजिए, अगर आपको याद नहीं आ रहा है देन कमेंट सेक्शन में प्लीज़ मुझे बताइए, जिससे कि मैं अगली वीडियो में अगेन फिर से आपको याद दिलाने की कोशिश कर पाऊँ, ठीक है। ये उज्बेकिस्तान वही देश है जिसने हाल ही में ईरान में जो हमारा एक पोर्ट है, ठीक है, जो एक बंदरगाह है, उस पर इंडिया से मंजूरी ली थी कि हम भी उसको यूज़ कर सकें। तो गाइस आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि कौन सा वो पोर्ट है जिसको इंडिया ने डेवलप किया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये उसके बारे में ब्रीफ है जो एग्रीमेंट साइन किया है, प्लीज़ एक बार गो थ्रू कीजिएगा, ठीक है। किन किन के बीच हो रहा है? इंडिया और उज्बेकिस्तान, ठीक है। चलिए, Nihal Sarin wins Gazprom Brilsin prize in, निम्नलिखित में से किस खेल में निहाल सरीन ने गजप्रोज बिल्ली सरीन बिली सरीन बिल, बिल सॉरी ब्रिलसिन पुरस्कार जीता है? बैडमिंटन, चेस, पोलो या ludo. So the correct answer is chess, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या है इसका? चेस। रशिया में इन्होंने ये जीता है, रशिया का ये सॉरी रशिया में ये होता है गेम, इन्होंने ऑनलाइन जीता है, ठीक है। चलिए, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? 21 जनवरी, 22 जनवरी, 23 जनवरी या फिर 24 january? The correct answer is option C, बिल्कुल नहीं है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 24 जनवरी। 24 जनवरी को ये मनाया जाता है। इसकी शुरुआत हुई थी 2008 में, राइट। ये इसके बारे में ब्रीफ है, ठीक है। अब आप मुझे ये बताएंगे कि जो मिनिस्टर हैं वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की, वो कौन है? प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, जो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे है, ठीक है, ये तो I think मैं आपको बता ही चुका हूँ, हाँ 2008, ये मैं बता चुका हूँ आपको कि ये शुरुआत कब हुई थी, पहला कब मनाया गया था, 2008 इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। इसके बारे में ब्रीफ है, आप इसको एक बार ही गो थ्रू कीजिए। किस राज्य के सीएम ने हाल ही में राशन आपूर्ति के लिए मोबाइल वितरण इकाइयों को हरी झंडी दिखाई? Which state CM recently flagged off mobile dispensing units for door delivery of ration supplies, ration supplies? Andhra Pradesh, Maharashtra, Madhya Pradesh या फिर Bihar. So correct answer is Andhra Pradesh, ठीक है। आंध्र प्रदेश के सीएम ने हाल ही में अभी क्या दिखाया है, अभी जो मोबाइल डिस्पेंसिंग यूनिट्स हैं उनको हरी झंडी दिखाई है। आंध्र प्रदेश के जो सीएम है वो हैं जगन मोहन रेड्डी जी, ठीक है। इन स्टेट के भी सीएम एंड गवर्नर और कैपिटल, एक बारी आप अपने आप को बताइए कि आप क्या आपको अभी तक याद है, अगर नहीं then please answer me in the comment section below. ये हैं जगन मोहन रेड्डी जी। इस तरीके का कुछ व्हीकल होगा, ठीक है, और ये उस व्हीकल के बारे में, व्हीकल कह रहा हूँ, उस जो इन्होंने अभी स्कीम लॉन्च की है उसके बारे में ये बताया गया है, ठीक है। 9260 गो ये जो वाहन होंगे, ठीक है, ये क्या काम करेंगे, जो भी राशन का जो भी सामान है उसे डिलीवर करेंगे, ठीक है। चलिए, इससे क्या फ़ायदा होगा कि जो लंबी लाइन में जो लोग लगे रहते थे, ठीक है, अब उनको उस लंबी लाइन में नहीं लगे रहना होगा, ठीक है। चलिए, Michael and Sheila Held prize won by, Michael और जो शीला हेल्ड पुरस्कार है 2021 में वो किसके द्वारा जीता गया है? निखिल श्रीवास्तवा, नरेंद्र मोदी, विराट कोहली या फिर Deepika Padukone. So the correct answer is option number B, बिल्कुल नहीं है। करेक्ट आंसर है निखिल श्रीवास्तवा, जो कि एक मैथमेटिशियन है। इन्होंने जीता है माइकल और शीला हेल्ड पुरस्कार। ये हैं निखिल श्रीवास्तवा जी, ठीक है।
ये कहाँ, ये जो हाँ ये देखिए यहाँ पर यूनिफॉ-, यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया जो है वहाँ से ये हैं, वहीं पर ये असिस्टेंट प्रोफेसर हैं मैथमेटिक्स के, ठीक है। Who has won the ten day tenth national ice hockey championship organised by the Ice Hockey Association, Association of India held in Gulmarg? गुल, गुलमर्ग में आयोजित the Ice Hockey Association of India द्वारा आयोजित दसवें राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप किसने जीती है? आईटीबीपी, बीएसएफ, इंडियन आर्मी या फिर Indian Air Force? The correct answer is ITBP, ठीक है। जो आईटीबीपी है यानी कि इंडो तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस, इन्होंने जीती है। बीएसएफ क्या है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है, Indian Army and Indian Force. तो करेक्ट आंसर क्या है? आईटीबीपी ने ये जीती है, ठीक है। ये इसके बारे में ब्रीफ है, आप एक बारी गो थ्रू जरूर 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 कीजिएगा, ठीक है। चलिए, ये विनिंग टीम का पिक है, आप एक बारी देखिए। इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन, जो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस है, वो कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी, चौबीस जनवरी, पच्चीस जनवरी या फिर छब्बीस जनवरी। So the correct answer is option number D, बिल्कुल नहीं है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चौबीस जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। तो अब मेरा यहाँ पर क्वेश्चन है कि नेशनल एजुकेशन डे कब मनाया जाता है? प्लीज़ रिप्लाई जरूर कीजिएगा, ठीक है। ये है जो एजुकेशन है वो ह्यूमन राइट है, पब्लिक गुड है एंड अ पब्लिक रेस्पॉन्सिबिलिटी भी है, ठीक है। चलिए, पीएम मोदी ने हाल ही में तेजपुर यूनिवर्सिटी में तेजपुर यूनिवर्सिटी के अठारहवें जो दीक्षांत समारोह था उसमें अभी एड्रेस किया था, यानी कि संबोधित किया था। तो ये जो तेजपुर यूनिवर्सिटी है ये कहाँ बिलोंग करती है, मतलब कहाँ पर इस, कहाँ पर स्थित है? अरुणाचल प्रदेश, आसाम या फिर मणिपुर या फिर Sikkim. The correct answer is Arunachal Pradesh बिल्कुल नहीं है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी आसाम।
इन चारों स्टेट के भी मैंने आपको सीएम, गवर्नर और कैपिटल बताई है। प्लीज़ अपने आप को ज़रूर बताइए कि आपको क्या ये वो याद हैं। अगर नहीं देन प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बताइए, जिससे कि मैं आपको अगेन दोबारा बताने की कोशिश करूं, ठीक है। ये मोदी जी हैं जो कि तेजपुर यूनिवर्सिटी में के अठारहवें दीक्षांत समारोह में उन्होंने उस वहाँ के स्टूडेंट को एड्रेस किया था, ठीक है। ये क्वेश्चन तो हो गया, चलिए कोई बात नहीं। So guys this is the end of this video. इसका जो आंसर है वो चेस है, ठीक है। So guys this is the end of this video. अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe the channel and hit the bell icon. But wait wait wait, मैंने पिछली वीडियो में आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, जो कमला हैरिस जी हैं वो किस देश से बिलोंग करती थी। अभी हालांकि उनके पास जो नेशनलिटी है यानी कि जो राष्ट्रीयता है वो यूएसए की है, बट वो किस देश से बिलोंग करती हैं। तो जो कमला हैरिस जी हैं, जो इनकी मम्मा थी वो इंडिया से थी, ठीक है, और जो इनके पापा थे वो थे जमाइका के, ठीक है। जो मम-, मम्मा थी वो तमिलनाडु डिस्ट्रिक्ट में थी, ठीक है, और पापा जमाइका से थे, ठीक है। और जो कमला हैरिस जी हैं वो फोर्टी नाइन्थ वाइस प्रेसिडेंट बनी है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की, एंड ये फर्स्ट फीमेल वाइस प्रेसिडेंट बनी है कहाँ की, यूएसए की, ठीक है गाइस। एंड आज है तेईस जनवरी, स्वामी विवेकानंद का आज जन्मदिन था, ठीक है, ठीक है, इसको भी आप याद रखिए। हालांकि मैं इसको एक अलग वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा। So guys this is the end of this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, हाँ एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जैसा कि मैंने कल पूछा था कि ये पैदा कहाँ हुई थी, तो ये पैदा हुई थी कैलिफोर्निया में, ठीक है, कैलिफोर्निया में पैदा हुई थी, यानी कि ओकलैंड जो वहाँ पे शहर है वहाँ पे पैदा हुई थी, ठीक है। चलिए guys this is the end of this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो then please sub-, uh, like the video and share the video and please subscribe the channel and hit the bell icon. चलिए bye bye, take care, God bless you all.